नमस्कार मित्रों इंडियन SRJ परिवार में आप सभी का स्वागत है भारत वर्ष में संचालेत विकास परियोजनाओं के महत्तो पूर्ण जानकारी प्रदान करने के क्रम में आज हम आपको मुंबई एहमदाबाद पुलिटरन परियोजना के एहमदाबाद हाइस्पिट रेलवे स्टेशन के विशेश जानकारी देंगे बताएंगे कि कितना वह क्या क्या हुआ अब तक निर्माड कारे पूर्ण निर्माड कारे की एक्स्क्लोजिव ग्रिश प्रदर्शित करते हुए आपको हम इस परियोजना के विशिश्टाएं भी बताएंगे तो मित्रों संपूर्ण जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंततक अवश्य देखें मित्रों एक निवेदन है कि यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे मनोबल में व्रिधी करें तथा बेल आइकोन को आल पर सेट करना ना भूलें चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं भारत की पहली बुले ट्रेन की प्रतिक्षा हर किसी को है यह ट्रेन मुंबई से एहमदाबाद के ड्रीम रूट पर फराटा भरेगी वरतमान समय में इस संपूर्ण मार्ग पर तीवर गती से कायरे संचालित है बतादी की बुले ट्रेन परियोजना की कुल लंबाई 508 किलो मिटर है और इस परियोजना की कुल लागत 1.08 लाख करोल रुपे है इस परियोजना का पूरा काम जापानी तकनीकी से किया जा रहा है और अब तक परियोजना का 215 किलो मिटर वाय डक्ट का कायरे पूरा हो चुका है शेश कायरे प्रगती भर है बुलेटरिन परियोजना के लिए 345 किलो मेटर नीव में से 340 किलो मेटर का निर्माड़ कारे पूरा हो चुका है जबकि 245 किलो मेटर में से 215 किलो मेटर का निर्माड़ कारे पूरा हो चुका है गार्डर कास्टिंग का कारे भी हो चुका है आई अब जानते हैं इस रूट के दूसरे बुलेटरिन स्टेशन के बारे में विस्तार से बताने कि एहमदाबाद और मुंबई के मध्य 12 बुलेटरिन स्टेशन बनाए जाने हैं इसमें गुजरात के वापी, बिली मोरा, सूरत, भरूज, वडोदरा, आनंद, एहमदाबाद और साबर मती में स्टेशन बनाए जाएंगे जबकि मुंबई, ठाने, विरार में महरास्टर के स्टेशन बनाए जाएंगे सभी स्टेशन इस्थानी थीम पर आधारी थोणगे सभी रेलवी स्टेशनों के फाउंडेशन का कायरे पूरा हो चुका है और दिसमबर 2025 तक सभी बुलेटरेन स्टेशन बन करके तयार हो जाएंगे आपको हम एहमदाबाद बुलेटरेन स्टेशन की एक्स्क्लूजिव द्रिश्य प्रदर्शित करते हुए बता दी कि इसे एहमदाबाद के बुलेटरेन स्टेशन का निर्माल तीव गती से संचालित है और इसका डिजाइन नगर की संब्रिध सांस्कृतिक और एतिहासिक विरासत को अनोखे ढंग जे समाहित करता है बुलेटरेन परियुजना भारत के उच्च गती रेल नेटरोक का एक महत्तोपूर्ण भाग है एहमदाबाद मुंबाई बुलेटरिन मार्ग पर एहमदाबाद स्टेशन एक प्रमुख हब होका भारती रेल की लगभग 29,000 वर्ग मिटर क्षित्र में विस्तारित यह स्टेशन वर्तमान की पस्चीमी रेलवे स्टेशन के ऊपर इस्थित है जिसमें प्लेटफॉर्म नंबर 10,11 और 12 सम्मिलित है इसकी छत पर सैक्डू पतंगों की आकरितियां बनी होई है और इसका अग्रभाग प्रतिष्ठित सैयद सिदेकी की जाली की जटिल जालीदार कारी से प्रेरित है इस स्टेशन में दू प्लेटफॉर्म है और यह भू इस तर से 33 दश्मनों 7 मीटर के उचाई पर इस्थित है जिसमें कॉनकोर्स और प्लेटफॉर्म लेवल स्लैब पहले ही बन चुके है एहमदाबद बूले ट्रेन स्टेशन परियोजना की तक्नीकी जानकारी देने हैं तू हम आपको बता दी कि यह निर्माड़ कारे मुंबई एहमदाबद हाई स्पीड रिल कॉर्परेशन लिमिटेड एवं परियोजना पर निर्माड़ कारे आरम होने की तारीक है 9 दिसंबर 2021 तथा इस प्रोजेक्ट पर इंजिनिरिंग है टाटा कंसिल्टेंसी सर्वीसेज कंसल्टिंग इंजिनिर्स ग्रूप लिमिटेड वा आर्वी एसेसेट्स एट सेक्टरा की यह पूरे MHSR परियोजना जापान इंटरनेशनल कूर्परेशन एजिनसी अर्थात जी का द्वारा वित्त पोशित है एहमदाबाद हाइसपीडरल कॉरोडोर इस्टेशन का अन्य रेल परिवाहन साधनों के साथ निरबाध एकी करण सुनिस्चित करने के लिए राश्टरी हाई स्पीडरल कॉर्परेशन लिमिटेड ने एहमेदाबाद के लिए उपयोग करता अनुपूल स्टेशन लेयाउट तयार किया है वर्तमान के रेलवे स्टेशन के पूरवी भाग में यातरी परिवाहन के लिए एक एककरित भवन की योजना भी बनाई गई है जहां यातरी तेजी से एक साधन से दूसरे साधन पर स्विच कर सकेंगे यह भवन, एसकलेटर और लेफ्ट रिसे सुसज्जित होगा तथा इसमें बुकिंग कार्याले, यातरी लॉबी, चाय कॉफी क्यास और अनिसुविधाएं जैसी अनेक यातरी सुविधा उपलब्द होंगी बतादिकी बूले ट्रेन लाइन के गोजरात के एहमदाबाद जीले में साबर मती नदी पर बना पूल भी सम्मिलित हैं 480 मिटर लंबे और 350 मिटर चोड़े नदी पर बने इस पूल में 76 मिटर और 50 मिटर के स्पैन हैं इसके अतरिक्त साबर मती रोलिंग स्टॉक डीपो को जापान के शिनकांशिन डीपो से फ्रिणा ले करके विक्सित किया जा रहा है टाइमस ओफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार तीनों डीपो में से सबसे बड़ा होने के नाते यह लगभग 83 हेक्टेर क्षेतर में विस्तारित हैं डीपो में हलके और भारी रखरखाव दोनों के लिए अत्याधुनिक उपकरण होंगे जिन में निरेक्षण कच, धुलाई संयंत्र, कारे शालाएं, शेड और अस्तबल लाइने सम्मिलित होंगी कुछ सबसे बड़े ओधोगी की शेड डीपो का भाग होंगे और निर्माण कारे अच्छी प्रकार से यह चल रहा है वर्तमान प्राशाशनिक भवन के लिए ओएची निर्व का कारे और RCC कारे भी चल रहा है आपको हम बता दें कि 320 किलो मिटर प्रती घंटे की गती से चलने वाली यह हाई स्पिट रेल परस्चिमी भारत के भू भाग से गुजरते हुए मुंबई और एहमदाबाद के मध्ये 508.17 किलो मिटर की दूरी लगभग 2 घंटे में तै करेगी इससे दोनों टर्मिनल स्टेशनों के मध्ये वर्तमान यात्रा समय की तूलिना में लगभग 9 घंटे बस से और 6 घंटे पारंपरिक रेलवे से की बचत होगी यह महराश्ट्र में 155.76 किलो मिटर, केंद्र शाशित प्रदेश, दादरा और नागर हवेली में 4.3 किलो मिटर और गुजरात में 349.04 किलो मिटर की दूरी तै करेगी तथा मार्ग में 12 स्टेशन होंगी परियोजना की मुख्य विशिष्टाओं की बात करें तो यहाँ भारत में पहली बार स्लैब ट्रेक प्रणाली के आरम है 24 नदी पूल, 28 पूलों और गलियारों के साथ 7 परवती सुरंगों का निर्माण तथा 7 किलो मिटर लंभी समुदर के नीचे सुरंग का निर्माण भी सम्मिली थे केंद्री रेल एवं IT मंत्री अश्वनी व्याशनों के अनुसार भारत के पहली बूलेट्रिन का पहला खंड 2026 तक सेवा के लिए तयार हो जाएगा जिसमें सूरत से बिली मूरा के भाग पर बूलेट्रिन चलेगी वहीं बात करें एहमदाबाद बूलेट्रिन स्टेशन के डिजाइन की तो यहाँ आधुनिक एवं यातरी सुविधाओं से लैस होगा इसमें विशाल प्लैटफॉर्म, एयर कंडिशन वाले वेटिंग रोम, रिटेल स्पेस और अन सुविधाएं सम्मिलित होंगी बूलेट्रिन स्टेशन का नेरमाड एहमदाबाद के विकास को एक नया आयाम देगा यहाँ परियतन को बढ़ावा देगा, रोजगार की अवसर पैदा करेगा और नगर की connectivity को सुद्रिन करेगा एहमतावद बोले ट्रेन स्टेशन का निर्माड एक एतिहासिक मिल का पत्थर है जो भारत के विकास की गती को बढ़ावा देगा हम आशा करते हैं कि हम परियुजा नगर और देश के लिए सम्रिध्धी और प्रगती का मार्ग प्रशिस्त करेगी मित्र इस प्रकार से उत्कुष वीडियो बनाने का हमारा एक मात्र उद्देश ये है कि देश में हो रहे विकास कारियों की जानकारी आप तक सही स्वरूप में पहुंचे जिसके लिए हम यह सभी कारी कीवल और कीवल अपने दमपर स्वेक्छार से कर रहे हैं इसलिए आपका सहयोग वो समर्थन अत्यंत आवश्यक है आप हमें आर्थिक सहयोग भी कर सकते हैं तथा वीडियो को अधिक सधिक लोगों तक साजह करकी वैचारी की सहयोग भी कर सकते हैं मित्रों हम आशा करते हैं कि आपको एहमताबद बुलेटर निस्टेशन परियोजना के विशेज जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर कमेंट बॉक्स में अपने गाउं अथवा जिले का नाम अवश्य लिखें एवं यदि कोई सुझाओं हो तो वह भी बताएं इसके अतरिक्ति यदि आप नए दर्शक हैं अथवा भी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे मनोबल में वृद्धी करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें तथा उपलब्ध लिंक के माध्यम से इंस्टाग्राम, एक्स वो वाट्सेप आ झाल